नमस्कार, मैं सीमा पाठक और आप देख रहे हैं Hindustani Media. अभी हम Jeewach Chowk के नज़दीक Pulse Emergency Hospital में उपस्थित हैं। हमारे साथ Dr. Ranjan Das जी जुड़े हुए हैं। अभी का जो मौसम है, ठंड बहुत ज़्यादा बढ़ रही है और कहीं ना कहीं Corona का भी जो है तो लहर आ गया है। इन पे हम इस टॉपिक पे इनसे बात करेंगे और कुछ ठंड की और कुछ Corona की जो जानकारी है उससे बचने की जानकारी इनसे लेने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले तो आपका हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
सबसे मेरे पहला मेरा क्वेश्चन रहेगा कि कहीं ना कहीं Corona जो है सो इंडिया में दस्तक दे दिया है और ठंड भी अभी बहुत बढ़ रही है, तो और अभी जैसे कि नया साल है, एक तारीख अभी दो दिन पहले ही हुआ था और अभी जनवरी भर जो बोलते हैं लोग तो सेलिब्रेट करते हैं नया साल, उन लोगों को क्या बोलना चाहेंगे और क्या संदेश, क्योंकि सरकार का गाइडलाइन कहीं जारी हो चुका है कि Corona से बच के रहे और क्या उपाय करें लोग?
देखिए, जहाँ तक Corona की बात है तो हमने पूर्व में Corona की मार मतलब पूरा देश झेल चुका है। बहुत सारे परिवार, बहुत सारे लोग जो है सो मारे गए, बहुत सारे चिकित्सक मारे गए, नर्सिंग स्टाफ मारे गए, लैब टेक्नीशियंस मारे गए इस महामारी के चपेट में। तो कहीं ना कहीं बहुत ज़रूरी है कि हम सावधानी बरतें। इंडिया में आ चुका है कुछ जो नया Corona का वेरिएंट जो चाइना में अभी महामारी फैलाया हुआ है, वो वेरिएंट कहीं ना कहीं सुनने को आ रहा है इंडिया में आ चुका है और हाई लेवल मीटिंग्स भी हुई है, मॉक ड्रिल्स हुई है हॉस्पिटल्स में, ताकि हमारे हॉस्पिटल्स को व्यवस्थित कर दिया जाए कि अगर यह महामारी दोबारा से लौटता है हमारे देश में तो इसके लिए इंतज़ाम हमारे पास पहले से ही हो। तो ऑक्सीजन का सप्लाई जैसे हमने पुराने लहर में देखा था कि ऑक्सीजन के लिए मारामारी हो गया था, ऑक्सीजन की कमी हो गई थी हर जगह, वैसी सिचुएशन ना हो इसलिए जो है सो अ, सभी हॉस्पिटल को अलार्म कर दिया गया है सरकार के तरफ से, चाहे वो प्राइवेट हॉस्पिटल्स हो चाहे वो गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स हो, उन्हें अलार्म कर दिया जाए गया है कि अपनी व्यवस्था पूरी तरीके से रखने के लिए, बेड्स बढ़ा देने के लिए, ऑक्सीजन बढ़ा देने के लिए, क्योंकि इस चीज़ को हल्के में नहीं लिया जा सकता है। अगर वो वहाँ पे आया है तो यहाँ पे भी आ सकता है। इम्यूनिटी अलग चीज़ है, लेकिन हो सकता है कि अ, हमारी इम्यूनिटी उनसे बेटर हो, हम उतना प्रभावित ना हो जितना कि चाइना में लोग हो रहे हैं। लेकिन हम लोग फिर भी एक फोरकास्ट नहीं कर सकते कि हमारी इम्यूनिटी बेहतर ही है और हम बच ही जाएँगे। अगर हमें होता है, अगर सौ लोग को भी होता है, सौ में दस मारे जाते हैं, तो वो क्यों मारे जाएँ? इससे बेहतर है कि हम मतलब इस चीज़ को प्रिकॉशनरी स्टेप्स के तौर पे लें। तो बेहतर यही है कि हम सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करना स्टार्ट कर दें, मास्क, मास्क जो है उसे कम से कम अपने खुद व्यक्तिगत यूज़ के लिए कंपलसरी कर दे। अब सरकार पब्लिक के लिए कंपलसरी करती है नहीं करती है दूसरी बात है, लेकिन हमारा खुद का फ़र्ज़ बनता है हमारी खुद की रक्षा करना, तो हम खुद ही इस चीज़ में डिसिप्लिन्ड हो जाएँ कि हमें सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करके चलना है लोगों के साथ और मास्क का प्रयोग जो है सो पब्लिकली ज़रूर से करना है, क्योंकि Corona बोल के नहीं आएगा कि मैं आ रहा हूँ आपके शरीर में आने के लिए, किसी से भी कहीं से किसी भी माध्यम से जो है ड्रॉपलेट इन्फेक्शन के थ्रू किसी एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक जा सकता है। और इस बार का जो Corona आया है वो उनका संक्रमित दर जो है सो हाई, काफ़ी हाई है, जो रेट है संक्रमण का उनका काफ़ी हाई है पुराने वाले के कंपेयर में। तो कहीं ना कहीं सतर्कता और बढ़नी बर, बरतनी चाहिए। और जो हाल चाइना में है, अगर सही में वो हाल इंडिया में हो गया तो कहीं ना कहीं बहुत बुरा होगा, क्योंकि हमारी जो मेडिकल टीम फैसिलिटीज़ है कहीं ना कहीं उनसे ज़्यादा विकसित है चाइना का जो भी नंबर ऑफ़ हॉस्पिटल्स हो, नंबर ऑफ़ डॉक्टर्स हो, लेकिन बावजूद वहाँ पे इतना अच्छा व्यवस्था होने के बाद ये इस, इस इन्फेक्शन को वहाँ पे कंट्रोल नहीं किया जा रहा है। तो इंडिया में अगर ये आ जाता है तो इतना ज़्यादा पॉपुलेशन है, ये महामारी जो है सो बहुत ज़्यादा फैलेगा और बहुत जो ज़्यादा लोगों को अग्रसित करेगा और डेथ रेट भी बहुत ज़्यादा आए होंगे। तो दोबारा से ऐसी सिचुएशन ना आए कि लोग इस महामारी के चपेट में आके मारे जाएं, इसीलिए ज़रूरी यही है कि हम मास्क का प्रयोग, सोशल डिस्टेंसिंग का प्रयोग और सैनिटाइजेशन का प्रयोग ज़रूर से ज़रूर करें। और दूसरा चीज़ ये कि अभी सर्द चल रही है, ठंड चल रही है, सर्द की मौसम, सर्द का मौसम है, नॉर्मल कफ कोल्ड फ्लू हर इंसान को लगा रहता है।
जी, ये और Corona में भी जो है इसका
तो Corona में वही वही मैं बोलना चाहता हूँ कि Corona में भी देखने को मिला है कि आ, सर्दी खांसी वगैरह अदर भी सिम्टम्स हैं जो नॉर्मल फ्लू से मैच करते हैं, वही बाद में जाके थोड़ा सीवियर हो जा रहे हैं। तो ये अगर सर्दी खांसी वगैरह लेके कोई भी पेशेंट हमारे पास आता है तो मेरा यही कहना है कि हर हर अस्पताल को R T P C R का व्यवस्था रखना चाहिए ताकि हम डिफ्रेंशिएट कर सके उसको नॉर्मल फ्लू है, नॉर्मल कोल्ड है या फिर सही में Corona है। और अगर वो Corona है तो उस हिसाब से उसे आइसोलेशन में भेजा जाए और जो सरकार का सिस्टम है उसे इन्फॉर्म किया जाए कि हमारे यहाँ ऐसे Corona व्यक्ति पाए गए हैं और आप इनको जो है अपने डाटा रिकॉर्ड में डालिए।
जी, तो क्या
तो कहीं ना कहीं इससे हमें पता चलेगा कि अभी हमारे पास कितने केसेस डिटेक्शन हो रहे हैं। तो अभी केसेस डिटेक्शन के ऊपर डिटेक्शन के ऊपर ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा, तभी हम हमें पता चलेगा कि अगर ये बिहार में प्रवेश कर चुका है तो किस रेट पे अब फैल रहा है ये। तो R T P C R हर जगह कंपलसरी कर देना चाहिए वो हर नॉर्मल फ्लू वाले इंसान के लिए। और कुछ सवाल आपका पूछना है इसमें?
जी, तो वही रहेगा। अभी ठंडी भी बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, अभी तो चार पाँच दिन से बहुत ज़्यादा ही जो मौसम है बदल रहा है। तो बाकी लोगों को क्या संदेश देना चाहते हैं कि किस तरह की चीज़ें करें जो ठंड से बचे? और ठंड से बचने की बहुत ज़रूरी है क्योंकि गाइडलाइन भी सरकार का जारी हो चुका है कि ठंड से बच के रहे, काम हो तभी घर से निकले, ऐसे ना।
कि ठंड तो एक अलग विषय है, लेकिन ठंड में जो है कहीं ना कहीं देखा जाता है कि सोशल डिस्टेंसिंग उतना मेंटेन नहीं हो पाता है। आप बस ट्रेन वगैरह में जाएँ तो ठंड रहती है, सोशल डिस्टेंसिंग उतना हो नहीं पाता है, सब एक दूसरे के क्लोज़अप में नज़दीक में आके चिपकते हैं और नज़दीक में क्लोजनेस मेंटेन करके एक दूसरे के साथ बस में ट्रैवल करते हैं। तो कहीं ना कहीं रेस्पिरेटरी सिस्टम का जो इन्फेक्शन है, जो आपका ड्रॉपलेट इन्फेक्शन है, जो हमारे खांसने छींकने वगैरह से एक दूसरे से दूसरे व्यक्ति तक पहुँच रहा है, तो ऐसे बीमारी के जो है, ऐसे बीमारियाँ विंटर्स वगैरह में फैलने के ज़्यादा चांसेस रहते हैं क्लोजनेस की वजह से। तो इसीलिए मेरा यही कहना है कि ठंड है और सभी को ठंड दूर करनी है तो कहीं ना कहीं क्लोजनेस जो है सो वो एक उपाय नहीं है, सोशल डिस्टेंसिंग रखना ही पड़ेगा अगर हमें Corona से बचना है तो। अगर हम लोग सोशल डिस्टेंसिंग नहीं मेंटेन करते हैं और क्लोजनेस में रहते हैं तो वो हमें सो Corona से प्रिवेंट नहीं करेगा। इसीलिए खुद सतर्क रहना है और इस चीज़ को प्रिवेंट करना है हमें। और जहाँ तक बात है सर्द की, तो सर्द में एक और बात है, सबको गर्म कपड़े पहन के रखना चाहिए क्योंकि ब्लड प्रेशर यूजुअली हाई हो जाता है। तो जो हाइपरटेंसिव पेशेंट है, अगर उन में ब्लड प्रेशर एकाएक हाई हो जाता है तो उन्हें पता नहीं चलेगा, तो हो सकता है सी वी ए वगैरह स्ट्रोक वगैरह आ जाए, तो ब्रेन का नस वगैरह फट जाए हाइपर बीपी से, तो उसका अदर्स जो बहुत ज़्यादा ठंड है तो उसके लिए अदर चीज़ भी हैं जो शरीर में नुकसान कर सकती हैं ठंड के वजह से। लेकिन जब Corona और ठंड को अगर इंटर रिलेट करते हैं तो हम यही कहेंगे कि ठंड में Corona से अगर बचना है तो सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करिए और अपने सेहत का भी ध्यान रखिए और ब्लड प्रेशर का भी ध्यान रखिए। जो ब्लड प्रेशर के पेशेंट हैं उन्हें मैं यही कहना चाहूँगा कि ब्लड प्रेशर का रेगुलर मॉनिटरिंग करते रहें ताकि उन्हें उनके ब्लड प्रेशर के बारे में पता चल जाए। और बहुत ज़्यादा ठंड हो तो जो है सो प्रयास यही करें कि घर से नहीं निकलने का, और घर से नहीं निकलने का और भी कुछ फ़ायदे हैं जैसे Corona से बचाव, सोशल डिस्टेंसिंग वगैरह, तो वो अपने आप मेंटेन हो जाएगा। तो ठीक है, यही कहना था मुझे।
अच्छा, और एक सवाल और होगा कि अभी को ठंड की वजह से अगर ऐसे फीवर और नॉर्मली फीवर और नॉर्मली जुकाम आए तो लोग ऐसा घर पे क्या काम करें जो उससे बच के रह सके?
फीवर जुकाम अगर आता है तो सबसे पहले तो घर में एक बार हैं ठीक है, लेकिन अस्पताल आना चाहिए, डॉक्टर के पास जाना चाहिए। बुखार है, जुकाम है, सर्दी है तो पहले भी हम कह चुके हैं आपसे कि एक R T P C R करा लेना ज़रूरी है ताकि हम ये डिफ्रेंशिएट कर सके कि ये Corona है या तो फिर नॉर्मल फ्लू एंड कोल्ड है। तो इसके लिए ज़रूरी है कि अगर बुखार आया है, सर्दी जुकाम आया है तो एक बार आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से या नज़दीकी अस्पताल में ज़रूर संपर्क करें और ज़रूर बेहतर इलाज करवाएं।
जी धन्यवाद। देखा आपने, हमने डॉक्टर जी से बात किया और कहने का ये मतलब था कि Corona बहुत ज़्यादा जो है अभी चाइना में तबाही मचा रहा है, इंडिया में वो स्थिति ना आए इसलिए ज़रूरी है कि आप अपना ख्याल रखें। और नया साल पे बहुत सारी जगह भीड़ देखने को मिली, एक जगह मतलब एक ही जगह बहुत सारे लोग ऐसे जुड़े रहते कि ऐसा लग ही नहीं रहा था कि Corona ने दस्तक दे दिया है। उसका भी ध्यान रखें, अपना ख्याल रखें और ऐसे हमारे साथ बने रहे और देखते रहे Hindustani Media. धन्यवाद।
अगर आप हमारा चैनल Hindustani Media यूट्यूब पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकॉन जरूर दबा दें ताकि लेटेस्ट अपडेट आप तक पहुंचता रहे। अगर आप हमारा चैनल फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर दें और फॉलो कर दें ताकि लेटेस्ट न्यूज़ आप तक पहुंचते रहे। धन्यवाद।